नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक ऐसे मुद्दे को लेकर आया हूं जो बहुत कंफ्यूजिंग बना दिया गया है, हालांकि है भी बहुत कंफ्यूजिंग। भारत में कोई भी लड़की 18 साल से कम की अगर है उम्र उसकी तो वो शादी नहीं कर सकती, ऐसा एक कानून है, ये सब जानते भी है। लेकिन आपको पता है अगर लड़की मुस्लिम हो तो 15 साल की उम्र कर, उम्र होने के बाद वो शादी कर सकती है, ये भी एक कानून है। जी हां, Muslim Personal law जो है, Muslim Personal law का आर्टिकल नंबर 195 यही कहता है कि अगर कोई लड़की मुस्लिम है और अगर वो 15 साल की उम्र पूरी कर चुकी है अपनी आयु की, तो जाहिर सी बात है वो शादी कर सकती है अपनी मनपसंद के लड़के के साथ। और ये मुद्दा आजकल हाई कोर्टों में काफी ज्यादा उछल रहा है। बहुत सारी हाई कोर्ट में ऐसे ऐसे मुद्दे पहुंचे थे, बिल्कुल पहुंचे थे, लेकिन पहले इसी साल 2022 में ही ये दिल्ली High Court पहुंचा और उसके बाद उसने उस पर मोहर लगाई और उसके बाद हरियाणा और पंजाब High Court भी ऐसी कहती है। क्या कहती है? Law is law. Muslim personal law के तहत आर्टिकल नंबर 195 के तहत अगर मुस्लिम लड़की अपनी पसंद के लड़के के साथ शादी करना चाहे तो 15 साल की उम्र के बाद वो शादी कर सकती है। तो फिर 18 साल की उम्र रखी क्यों थी बाकी सभी धर्मों के लिए? सरकार ने इस बात पे बहुत तवज्जो दिया था कि 18 साल की उम्र होनी बहुत जरूरी है, कम से कम, कम से कम सभी धर्मों के लिए। और सुप्रीम कोर्ट का 2017 का फैसला, जी हां, 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला सुनाया था और उन्होंने साफ साफ तवज्जो इस पर बहुत ज्यादा जोर दिया था कि कम से कम 18 साल की उम्र शादी की क्यों होनी चाहिए, क्योंकि बच्चा या जाहिर सी बात है बच्ची, वो अपने खुद के इंटरेस्ट के लिए, अपने सुख, अपने दुख के लिए, अपने भले के लिए ज्यादा नहीं सोच सकता है, यह सुप्रीम कोर्ट ने कहा। और इसके कई प्रकार के साइड इफेक्ट्स भी सुप्रीम कोर्ट ने गिनवाए, जैसे कि अगर कम उम्र में लड़की की शादी होगी, यानी कि जल्दी से उसकी शादी होगी, तो प्रेगनेंसी के चांस भी जल्दी बढ़ जाएंगे। और अगर प्रेगनेंसी की इतनी कम उम्र में चांसेस ज्यादा होंगी तो मिसकैरेज यानी कि होने वाले बच्चे की मृत्यु के चांस भी बढ़ जाएंगे। और जाहिर सी बात है मिसकैरेज के दौरान आपको पता हो या ना पता हो, माता की स्वास्थ्य पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है और कई बार तो माता का देहांत ही हो जाता है। तो सुप्रीम कोर्ट का कहना बिल्कुल साफ था, ये 18 साल की जो उम्र रखी गई थी शादी करने के लिए लड़कियों की, कई रीजन दिए। एक, जल्दी शादी होगी तो प्रेगनेंसी के चांस भी जल्दी बढ़ेंगे और कम उम्र में प्रेगनेंसी के चांस बढ़ेंगे तो मिसकैरेज होगा। मिसकैरेज के चांसेस अगर बढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है स्वास्थ्य को हानि पहुंचेगी और साथ साथ में हो सकता है माता की मृत्यु भी हो जाए। ये तो खैर इतनी बात हुई। उसके अलावा अगर वो बच भी गई तो मानसिक हालत का क्या, अपने बच्चे को खो देना, ये तो सभी समझ सकते होंगे, अपने प्रियजन को या किसी भी बच्चे को खो देना, मानसिक हालत का क्या, और मानसिक हालत के साथ साथ उसके भविष्य का क्या, उसकी पढ़ाई, पढ़ाई कब होगी, कम उम्र में अगर शादी हो जाएगी तो। जनाब इतना तो अब मैं अपनी तरफ से बोलूं, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नहीं, इतना तो आप लोग भी जानते होंगे, हमारे समाज में बहुओं को, जाहिर सी बात है बेटियों को पढ़ाया जरूर जाता है, लेकिन बहुओं से नौकरी कराते तो मैंने बहुत देखी है, लेकिन पढ़ाई घर बैठे करवाते हैं, कई बार सरकारी नौकरियों के लिए तैयारी करवाते हैं या कहीं जॉब लगवा देते हैं, लेकिन स्कूल कॉलेज में मैंने थोड़ा कम ही देखा है। हो सकता है मेरी भी नजरें कमजोर रह गई हो इस मामले में। लेकिन मुद्दा यहां पर वो भी नहीं था। दो कानून एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्ट तो है ही है। एक कहता है कोई भी भारत की लड़की 18 साल से कम से पहले शादी नहीं कर सकती, और दूसरा कहता है मुस्लिम हो तो कर सकती है। और High Court ने थप्पा भी लगा दिया और सुप्रीम कोर्ट ने जबकि बताया ऐसा क्यों होता है। चलो ये तो उसकी बात हो गई, लेकिन आपको पता है एक और कानून यहां पर कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, और वो है POSCO, prevention of children against sexual offences. Pass हुआ था 2011 में, लागू हुआ था 2012 में। इसके माध्यम से 18 साल से कम की उम्र किसी की भी है, मेल या फीमेल, 18 साल से उम्र किसी भी बच्चे के साथ अगर कोई सेक्सुअल ऑफेंस होता है, उसकी मर्जी से या उसकी मर्जी के खिलाफ, उसे कंसेंट को देखा जाए या नहीं देखा जाए, वो क्राइम होगा। जी हां, अगर कोई 17 साल का 16 साल का बच्चा अपनी मर्जी से भी कोई यौन गतिविधि को अंजाम देता है, सेक्सुअल गतिविधि में या किसी सेक्स में इन्वॉल्व होता है, तो वो भी क्राइम होगा, उसकी मर्जी से हो या उसकी मर्जी के खिलाफ हो, क्राइम तो क्राइम है। अब सुप्रीम कोर्ट दोबारा इस मामले में क्वेश्चन उठाने लग गई है। यह मामला अब सुप्रीम कोर्ट में दोबारा पहुंच गया है, खासकर इस POSCO को लेकर, आ, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर शादी होगी तो सेक्सुअल रिलेशंस भी बनेंगे, और अगर वो होगा तो चाहे वो मर्जी से हो चाहे वो अगेंस्ट से हो, वो तो क्राइम है। तो क्या ये क्राइम जो बच्चों के साथ होने वाले यौन उत्पीड़न को एक प्रकार से बैन करता है और बच्चों के राइट्स को Legal करता है, तो क्या ये मुस्लिम बच्चों पर लागू नहीं होगा क्या? और अगर मुस्लिम बच्चे, खासकर बच्चियां के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप के दौरान या उसके बाद उसकी मर्जी के खिलाफ जो उसका उत्पीड़न होगा, एक्सप्लोइटेशन होगा, तो फिर क्या वो POSCO के तहत किसी अदालत का दरवाजा खटखटा पाएगा? क्योंकि जाहिर सी बात है, मुस्लिम लोग तो कहता है कि 15 साल के बाद शादी कर सकते हो, शादी भी कर सकते हो, कोई रिलेशन भी बना सकते हो, और रिलेशन बनाने के बाद अगर आपकी अपने पति से नहीं बनी या कोई और परिवार से नहीं बनी और आपने कुछ और रास्ता अपनाने की कोशिश करी, तो क्या POSCO के तहत फिर आपको संरक्षण प्राप्त किया जा सकता है क्या? अब ये अपने आप में क्वेश्चन मार्क आ गया। और दूसरी बात, फिर वही वाली बात, सरकार कहती है 18 साल से कम, 18 साल हर जगह उम्र हम क्यों रख रहे हैं? लाइसेंस के लिए 18 साल, वोटर कार्ड के लिए 18 साल, नागरिकता के लिए हम क्यों रख रहे हैं? क्योंकि 18 साल से कम का बच्चा अपने सुख की नहीं सोच सकता है। मैं भी अगर अमेरिका चला जाता हूं और वहां की नागरिकता ले लेता हूं, और मेरा बच्चा जो होगा 18, पहले वो अमेरिकन ही कहलाएगा, लेकिन 18 साल की उम्र के बाद वो हिंदुस्तान की नागरिकता प्राप्त कर सकता है। यह कहते हुए मैं तो नाबालिग था, मुझे तो समझ ही नहीं थी, और भारत उसको रोक भी नहीं पाएगा। भारत को उस बच्चे को नागरिकता देनी पड़ेगी। तो जो बच्चा गाड़ी नहीं चला सकता, बाइक स्कूटर स्कूटी नहीं चला सकता, अपनी मर्जी से नागरिकता नहीं दे सकता, तब वो बच्चा है। और यहां पर यह कानून कह रहा है कि वो अपने भविष्य का जीवन साथी वो ढूंढ सकता है। मतलब कौन सा कानून सही है? 18 साल की जो सभी धर्मों पर लागू है, या 15 साल की जो मुस्लिम लड़कियों पर लागू है, या ये POSCO जो दोनों ही या हर धर्म के बच्चों को, सभी धर्म और जाति और सभी बच्चों को, जो धर्म और जाति देखता ही नहीं है, कस्टम रीति रिवाज कुछ नहीं देखता, POSCO क्या देखता है? 18 साल से कम है, उसके साथ यौन उत्पीड़न हुआ है, उसकी मर्जी से या उसके खिलाफ, उसकी मर्जी के खिलाफ वो क्राइम है। अदालतों में हजारों केस अब आने वाले हैं जो इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए अदालतों का दरवाजा खटखटाएंगे। जनाब अब शादी तो हो गई है और संबंध भी बन गए हैं, लेकिन अब मुझे रक्षण चाहिए POSCO से, दिलवा दोगे? क्या पॉसिबल है? सोचना जरूर। नमस्कार।